नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका NewUTKARS IAS YouTube channel में। मध्यकालीन इतिहास की श्रृंखला जो मैं चला रहा था उसके अंतर्गत आज मैं उत्तरोत्तर काल मुगल काल में दूसरा वीडियो लेकर के आया हूँ। इससे पहले जो मैंने वीडियो बनाया था जिसमें मैंने उत्तरोत्तर अर्थात मुगलों के बाद के जो शासक रहे हैं, मुगलों के जो मुख्य मुगल से क्या हुए बाद के शासक हैं अर्थात उत्तरोत्तर हैं उसके बाद के शासक हैं, उनके बारे में मैंने बताया था, जिसमें मैंने अंत में शासकों के बाद मैं जो आज शासक बताऊंगा वो मैं रफ़ीउद्दरजात से शुरुआत करूंगा। उससे पहले मैंने फर्रुख सियर तक इससे पहले मैंने बता दिया था। तो आइए देखते हैं आज के इस वीडियो में उत्तरोत्तर मुगल काल के जितने भी बाकी बचे शासक हैं उनको ख़त्म कर देंगे और यहीं से क्या होगा, मुगल का समापन हो जाएगा। तो आइए देखते हैं। तो रफ़ीउद्दरजात की मैं बात करूंगा, ये आप उसी श्रृंखला में कंटिन्यू रखिएगा, अर्थात फर्रुख सियर के बाद के शासकों में जो भी रहे उनको कंटिन्यू आगे कीजिएगा। तो फर्रुख सियर के बाद के जो शासकों में हम देखेंगे तो फर्रुख सियर की हत्या कौन कर देता है, सैयद बंधु कर देते हैं। सैयद बंधु किंग मेकर मैंने पहले बताया था। आगे चल कर के भी आप देखेंगे तो जब सैयद बंधु ने जब फर्रुख सियर की हत्या कर दी तो फिर सैयद बंधु ही क्या करते हैं कि रफ़ीउद्दरजात को शासक बनाते हैं। रफ़ीउद्दरजात भी सैयद बंधुओं से सस्ता सैयद बंधुओं की सहायता से ही सत्ता प्राप्त करता है और सैयद बंधुओं की वजह से इसको सत्ता मिलती है। लेकिन आगे चल करके बहुत सबसे कम अवधि तक रहने वाला ये मुगल शासक था और इसकी जो मृत्यु है वो टीबी की वजह से था, क्षय रोग की वजह से इसकी मृत्यु हो जाती है। तो याद रखिएगा इसके यही है कि सबसे कम अवधि तक रहने वाला शासक फरवरी में बनता है, जून में मर जाता है। फिर आता है रफ़ीउद्दौला, ये दूसरा सबसे कम अवधि तक रहने वाला शासक है, ये भी इसी वर्ष ही ये भी निपट जाता है उन्नीस में ही, अर्थात सत्रह सौ उन्नीस में ही। ये अफीम का आदि था, इसकी मृत्यु जो थी वो पेचिस की वजह से हो जाती है, एंटअमीबा हिस्टोलिटिका की वजह से पेचिस होती है। मोहम्मद शाह रंगीला की अगर जो हम बात करेंगे तो इसी के काल में, मोहम्मद शाह रंगीला के काल में ही सैयद बंधुओं का अंत हो जाता है, अर्थात सैयद बंधुओं की हत्या कौन कर देता है, चिंकलिज खां कर देता है। चिंकलिज खां या निजामुल मुल्क दोनों एक ही नाम है। यही क्या करता है, हैदराबाद के राज्य की स्थापना करता था। स्वतंत्र हैदराबाद राज्य की स्थापना कौन करता है, निजामुल मुल्क या चिंकलिज खां, दोनों एक ही नाम है। तो लेकिन जब हैदराबाद राज्य की स्थापना होती है उसी के समकक्ष हम देखेंगे तो और भी कई राज्य स्थापित हो रहे होते हैं। उसी क्रम में देखेंगे तो जैसे बंगाल में मुर्शिद कुली खां कर स्वतंत्रता की घोषणा कर देता है, अवध में सादत खां है, भरतपुर मथुरा में बदन सिंह हैं। ये क्या करते हैं कि और गंगा यमुना के दोआब क्षेत्र में आप देखेंगे तो बंगस पठान है, तो वो सब अलग-अलग देखेंगे तो वो भी रुहेला सरदार, ये सब क्या करते हैं, छोटे-छोटे राज्य क्या कर देते हैं, उनको स्वतंत्र करने कर देते हैं। लेकिन इनमें से इसी के काल में एक मुख्य बात मैं बता दूं कि सत्रह सौ बीस में ही इसका कार्यकाल देखेंगे तो आप सत्रह सौ उन्नीस से लेकर के सत्रह सौ उनचास, काफ़ी लंबा इसका ड्यूरेशन है। तो 1720 में जजिया कर अंतिम रूप से समाप्त कर देता है। इसी के काल में नादिर शाह ने भारत पर आक्रमण किया। नादिर शाह को भारत में आक्रमण कर, करने के लिए न्योता कौन देता है? ये अवध के सादत खां ये न्योता देते हैं कि आप आइए हमारे यहाँ आक्रमण कीजिए, यहाँ पे बहुत धन दौलत है। ये सादत खां अवध के ये नवाब हैं सादत खां, ये क्या कर देते हैं, बुलाते हैं। लेकिन बुलाते यही हैं और कह सकते हैं कि जो इनके द्वारा बुलाया गया है, सोच रहे थे कि तो यही क्या करता है, ये बैक फायर हो जाता है। आखिर होता कैसे समझिए, जब इनको सादत खां बोलते हैं नादिर शाह, नादिर शाह से कि आइए भारत में आक्रमण कीजिए, नादिर शाह को ईरान का नेपोलियन कहते हैं। जब भारत पर आक्रमण करता है तो करनाल का युद्ध करीब दो तीन घंटे में मोहम्मद शाह जो अर्थात मुगल शासक है मोहम्मद शाह रंगीला, इसको हरा देता है। मोहम्मद शाह रंगीला हार गए। अब नादिर शाह के सामने चुनौती क्या है? चुनौती यह है कि भारत में आए और लूट लूटपाट करे और पैसा वैसा लेकर के अपना जो भी धन दौलत है लेकर के चला जाए। अब उसको उतना पैसा तो मिल नहीं पाता है, तो ये सादत खां से मांग करता है कि आप बीस करोड़ रुपया हमें दीजिए। बीस करोड़ रुपया इस बात पे दीजिए क्योंकि आपने मुझे बुलाया है, इसके लिए आप मुझे बीस करोड़ रुपए दीजिए। अब बीस करोड़ रुपए देना आसान काम तो था नहीं सादत खां के लिए। और चिंगलिश खां से कहता है आप पचास पचास लाख दीजिए, इनसे बोलता है पचास लाख, उनसे कहता है बीस करोड़ दीजिए। तो बीस करोड़ तो नहीं दे पाते हैं, लेकिन ये पचास लाख रुपया दे देते हैं निजामुल मुल्क। इनसे पचास लाख रुपये ले लिया। बीस करोड़ जब ये नहीं दे पाते हैं तो इनको ये लगता है ये इतना ज़्यादा कह सकते हैं आप अपने आप में ग्लानि महसूस करते हैं। और ये क्या करते हैं कि अब जान रहे थे अगर जो नहीं देंगे तब भी मारे जाएंगे और पैसा है नहीं, दे पाएंगे नहीं, इससे अच्छा है उसकी मौत मरे, उससे अच्छा अपने आप ही मर जाते हैं। तो ये जहर खा के अपने आप ही मर जाते हैं सादत खां। पैसे देने में असमर्थ थे, आत्महत्या कर लेते हैं। और ये इसी के काल में अब देखेंगे तो कोहिनूर हीरा है और तख्ते ताउस है, तो ये दोनों को क्या कर लेता है, दोनों तख्ते ताउस शाहजहाँ के काल का आप सुने होंगे। तो कोहिनूर हीरा और तख्ते ताउस दोनों ले जा करके चला जाता है ईरान। तो ईरान लेकर के चला जाता है। तख्ते ताउस पर बैठने वाला अर्थात मयूर सिंहासन पर बैठने वाला मोहम्मद शाह रंगीला अंतिम मुगल बादशाह था। ये एक परीक्षा में प्रश्न आ सकता है। नादिर शाह गया, उसके बाद में उसका पुत्र फिर बार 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 हमले करते चला जा रहा है। उसका पुत्र है अहमद शाह अब्दाली, उपाधि है दुर्रे दुर्रानी। आइए देखते हैं इसके काल में, इसके जो ये इसका काल जब खत्म होता है मोहम्मद शाह रंगीला का, तो नेक्स्ट शासक जो बनता है वो है अहमद शाह। अहमद शाह अलग है, अहमद शाह अब्दाली अलग है। अहमद शाह मुगल बादशाह है, अहमद शाह अब्दाली जो है वो कह सकते हैं ईरान का नेपोलियन जो नादिर शाह है उसका पुत्र है। अहमद शाह जब शासक बनता है तो मुगल अर्थव्यवस्था पूरी तरीके से छिन्न भिन्न हो चुकी होती है और इसी के काल में पांच बार अहमद शाह अब्दाली आक्रमण करता है। अहमद शाह अब्दाली आक्रमण करता है और इसको काफ़ी ज़्यादा हर बार इसको निराशा हाथ लगती है और अंत में अहमद शाह अब्दाली ही आलमगीर द्वितीय को बादशाह घोषित कर देता है। आलमगीर द्वितीय जब बादशाह घोषित हो जाता है तो नेक्स्ट बादशाह कौन बन जाता है? आलमगीर द्वितीय।
आलमगीर द्वितीय, इसका मूल नाम अजीजुद्दीन है। प्लासी के युद्ध के समय यही मुगल सम्राट था। तो याद रखिएगा, जब भी मैं आप मॉडर्न हिस्ट्री की बात करूँगा तो उसमें मैं इन सब के बारे में विस्तृत रूप से बताऊँगा। प्लासी के युद्ध, सभी जितने भी युद्ध आएँगे उनके बारे में आपको डीप में बताऊँगा। लेकिन फिलहाल अभी अगर जो मुगल बादशाह की श्रृंखला में आप देखेंगे अर्थात मुगल काल में, तो सिर्फ इसका नाम इंपॉर्टेंट है। इसका मूल नाम अजीजुद्दीन था। परीक्षा में प्रश्न पूछा जा सकता है अजीजुद्दीन किसका नाम था, तो ये आलमगीर द्वितीय का नाम था। शाह आलम, अभी मैं आपको एक <clears throat> कोड भी बता दूंगा जिससे आपको याद करने में थोड़ा आसानी हो जाएगी उत्तरोत्तर मुगल काल के शासकों के बारे में। शाह आलम द्वितीय की बात करेंगे तो इसका मूल नाम जो है वो अली गौहर है। अली गौहर क्या है, इसका मूल नाम है। पानीपत का तृतीय युद्ध सत्रह सौ इकसठ में जो हुआ, वो बक्सर का युद्ध चौंसठ में, ये इस दोनों इसी के काल में हुए थे। पानीपत के युद्ध और बक्सर का युद्ध इसी के काल में हुआ था। लेकिन इसी ने क्या किया था, शाह आलम द्वितीय ने ही क्लाइव को बंगाल, बिहार एवं उड़ीसा की दीवानी भी दे दी थी। क्लाइव, रॉबर्ट क्लाइव आप नाम सुने होंगे। तो शाह आलम द्वितीय ने क्लाइव को बंगाल, बिहार, उड़ीसा की दीवानी प्रदान कर दी थी। ये भी इम्पोर्टेंट है। और ये युद्ध वगैरह आप याद रखिएगा, पानीपत का युद्ध तृतीय युद्ध हो गया और बक्सर का युद्ध हो गया, इन सब युद्ध युद्धों की डेट वगैरह भी पूछी जाती रही है। इन सब डेटों डेट वगैरह आप इनकी याद रखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसके बाद में इसका पुत्र आ जाता है अकबर द्वितीय, क्योंकि यहीं पर क्या होता है, अंग्रेजों का प्रभुत्व पूरी तरीके से हावी हो जाता है मुगल काल के ऊपर, अर्थात मुगल के शासकों के ऊपर। तो जब मुगल शासकों के ऊपर ये हावी हो जाएंगे अंग्रेज, तो ये क्या करेंगे, अपने हिसाब से फिर मुगल बादशाह नियुक्त करते हैं। उसी क्रम में अगला बादशाह अर्थात अंग्रेजों के संरक्षण में बनने वाला पहला मुगल बादशाह कौन होता है, अकबर द्वितीय होता है। अकबर द्वितीय क्या होता है, मुगलों के संरक्षण अर्थात अंग्रेजों के संरक्षण में बनने वाला पहला मुगल बादशाह। ये <clears throat> इसने क्या किया था, राजा राम मोहन राय को राजा की उपाधि दी थी। राजा राम मोहन राय को राजा की उपाधि देने के बाद में इसी काल में आप देखेंगे तो ये नाम मात्र का शासक है और सिर्फ वहीं तक ही सीमित है, दिल्ली तक ही। अकबर द्वितीय के काल में मुगल सिक्के भी चलन में बंद हो गए, अर्थात मुगल सिक्कों पर भी पूरी तरीके से क्या कर दिया गया, प्रतिबंध लगा दिया गया, मतलब बंद ही हो गए पूरी तरीके से। इसके बाद में आ जाता है बहादुर शाह जफर। ये जफर उपनाम से कविताएं लिखता था, इसलिए इसको जफर कह देते थे। इसका उपनाम जफर था, वैसे नाम इसका बहादुर शाह है। अट्ठारह सौ सत्तानवे में एक विद्रोह में इन्होंने क्या किया था, विद्रोहियों का साथ दिया था, इसलिए विद्रोहियों का साथ देने के कारण इनको हुमायूं के किले से उठाया जाता है, अर्थात ये वहीं पर छिपे हुए होते हैं, इन वहाँ से उठा करके इनको रंगून भेज दिया जाता है, अर्थात म्यांमार या बर्मा वहीं भेज दिया जाता है। और वहीं पर अट्ठारह सौ बासठ में क्या होती है, इनकी मृत्यु हो जाती है। और कहते हैं इनके काल, इनके बारे में इतिहासकारों का मानना है कि जफर इतना बदनसीबी, इतना बदनसीब था कि उसको दो गज ज़मीन भी अपने मुल्क में नहीं मिल पाई। और खैर उस टाइम तो कह सकते हैं अपने मुल्क में ही था, तो इसकी एक शायरी है जो काफ़ी फेमस है, उसको मैं आपको लिखी हुई मैं आपको बता देता हूँ। न किसी के आँखों का नूर हूँ, न किसी के दिल का करार हूँ, जो किसी के काम ना आ सका वो मैं बुझता हुआ चिराग हूँ। बहादुर शाह जफ़र की ये लाइन है। तो क्योंकि कह सकते हैं जो इतना बड़ा मुग़ल साम्राज्य जिसको बड़े बड़े योद्धाओं ने उसके साम्राज्य को इतना विस्तृत बना दिया था, चाहे वो बाबर से लेकर के आप देखें जहांगीर का काल हो, अकबर का काल हो, औरंगज़ेब का काल हो, पूरी एक कह सकते हैं मुग़ल एक इतनी बड़ी सत्ता उसके हाथों में, एक बड़ी इतनी बड़ी सत्ता उसके उन्होंने स्थापित कर दी थी। लेकिन जफ़र क्या कर देता है उस उसका मतलब कह सकते हैं अंतिम ऐसा चिराग है जो उस सत्ता को पूरी तरीके से उसके काल में विघटित हो जाती है और उसके ऊपर एक कलंक लग जाता है कि यही अंतिम मुगल बादशाह, इन्हीं के काल में मुगलों का समापन हो गया। तो ये कह सकते हैं इनके ऊपर एक धब्बा रहा है हमेशा इस इस बात का कि मुगल काल के ये अंतिम शासक रहा है। तो बहादुर शाह जफ़र शायरियाँ वगैरह बहुत लिखता था, इसे याद रखिएगा। तो फिलहाल आज के इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा है तो अपने मित्रों के साथ शेयर जरूर कीजिएगा। वीडियो देखने के लिए आपका पुनः एक बार बहुत बहुत धन्यवाद।